आज हम लोग करेंगे 1Password का डिटेल्ड रिव्यू। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज जिस password manager की हम लोग बात करने वाले हैं वो है 1Password। 1Password एक काफ़ी ही ज़्यादा पॉपुलर password manager है और आज हम लोग करेंगे इसका डिटेल्ड रिव्यू। तो बिना किसी डिले के हम लोग शुरुआत करते हैं। सो जैसे ही यहाँ पर आप लोग अपना नया अकाउंट क्रिएट करोगे आपको अपना मास्टर पासवर्ड देना पड़ेगा और साथ में आपको एक सीक्रेट की भी मिलेगी। तो जब भी आप लोग नए डिवाइस से लॉगिन करोगे तो आपको अपने पासवर्ड के साथ में यहाँ पे अपनी सीक्रेट की भी डालनी पड़ेगी। सिक्योरिटी की बात करूँ तो यहाँ पर आपको एंड टू एंड इंक्रिप्शन मिल जाता है, 256 बिट का प्रोटेक्शन है, जीरो नॉलेज पॉलिसी है। एक्स्ट्रा सिक्योरिटी के लिए अगर आप लोग किसी भी नए डिवाइस से लॉगिन करते हो तो फिर आपको जो सीक्रेट की मिलेगी साइन अप के टाइम पे वो वाली की वहाँ पर डालनी पड़ेगी। टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन है और अगर आप लोग अपना यहाँ पर मास्टर पासवर्ड भूल जाते हो तो फिर आपको कोई रिकवरी के ऑप्शंस नहीं मिलेंगे। मास्टर पासवर्ड को रीसेट नहीं किया जा सकता है। सिक्योरिटी ऑडिट्स की बात करूँ तो यहाँ पर 1Password ने अपने सिक्योरिटी ऑडिट्स करवाए हैं। एस ओ सी टू सर्टिफिकेट है इनके पास, बग बाउंटी का यहाँ पे प्रोग्राम इनका चलता रहता है एंड काफ़ी ये लोग ऑडिट्स करवाते रहते हैं। So that's definitely good. Interface की बात करूं तो इट्स गुड, यहाँ पर आपको बहुत सारे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे और क्योंकि इतने सारे फीचर्स हैं यहाँ पर इसलिए कभी-कभार ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स भी हो जाता है। मोबाइल वर्जन भी इसका काफ़ी अच्छा है, मुझे एज सच कोई मेजर कंप्लेंट्स नहीं है यूज़र इंटरफेस से। डेटा ब्रीच रिपोर्ट्स की बात करूं तो यहाँ पर आपको आई हैव बीन पॉइंट से डेटा ब्रीच रिपोर्ट यहाँ पे प्रोवाइड करी जाती है। अब अगर यहाँ पे मैं पासवर्ड रिपोर्ट्स की बात करूँ तो ये रहा इनका यूज़र इंटरफेस। मैं इसको अनलॉक कर देता हूँ, ये मेरे फिंगरप्रिंट से भी अनलॉक हो जाता है। तो जैसे वॉच टावर मिलता है आपको, यहाँ पर आपको कॉम्प्रोमाइज वेबसाइट्स अगर कुछ है, अगर वल्नरेबल पासवर्ड्स है कुछ आपके रीयूज़ किए हैं आपने, वीक की वीक पासवर्ड्स है आपके, कुछ अनसिक्योर्ड वेबसाइट्स है जो कि एच टी टी पी बेस्ड है वो भी आपको ये बताता है, और कुछ ऐसी वेबसाइट्स है जहाँ पर टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन लग सकता है वो भी आपको बताता है, और फिर अगर आपका कुछ कार्ड है जो एक्सपायर होने वाला है वो भी इनके रिपोर्ट्स में इंक्लूडेड है। ये पूरा रिपोर्ट का फंक्शन ये लोग इसे कहते हैं watch tower. Two factor authentication की बात करूं तो 1Password यहाँ पे ऑथेंटिकेटर की तरह भी काम कर सकता है, मतलब आपको एक सेपरेट ऐप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जैसे कि गूगल ऑथेंटिकेटर हो गया, जैसे कि ऑथी हो गया, उसकी आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मेरे रिकमेंडेशन में तो आप सेपरेट रखो तो ज़्यादा बेटर है। मैं पर्सनली यहाँ पे सेपरेट भी यूज़ करता हूँ और 1Password के साथ में भी यूज़ करता हूँ। 1Password के साथ में मैं उन वेबसाइट्स का यूज़ करता हूँ जो कि ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, जैसे कि ग्रामरली हो गया या फिर एपिक गेम्स जैसी वेबसाइट हो गई या फिर डायनाडॉट हो गया, जहाँ पे मेरे इंपॉर्टेंट डोमेन्स नहीं है। जैसे कि आप लोग ये देख रहे हो, ये मेरा वन टाइम पासवर्ड है, तो जैसे ही मैं यहाँ पे लॉगिन करूँगा मेरा ये वन टाइम पासवर्ड यहाँ पे कॉपी हो जाएगा। और जैसे कुछ मेरी इंपॉर्टेंट वेबसाइट्स रहती है, जैसे कि नेमचीप हो गया या फिर जो इंपॉर्टेंट वेबसाइट्स है उसके लिए मैं यहाँ पर एक सेपरेट ऐप का यूज़ करता हूँ ताकि उसमें मुझे ज़्यादा प्रोटेक्शन मिल पाए। हाँ, थोड़ा ज़्यादा मेरा काम बढ़ जाता है, लेकिन it's better to use a separate app. तो आप लोग भी चाहें तो दोनों का कॉम्बिनेशन यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। अब अगर मैं यहाँ पे डोमेन और एक्सटेंशंस की बात करूँ तो ये सारे डिवाइसेस पे आपको मिल जाएगा, लिनक्स पे, Mac पे, Windows पे, Android, iOS सब पे।
Extensions की बात करूँ तो यहाँ पर आपको Brave का एक्सटेंशन भी देखने को मिलता है, वन सफारी के साथ भी ये चल जाएगा। तो आज सच यहाँ पे कोई डिवाइस कंपैटिबिलिटी को लेके कोई मुझे प्रॉब्लम फेस करने को नहीं मिली है। पासवर्ड जनरेटर की बात करूँ तो it is one of the best password generator out there. यहाँ पर आप लोग रैंडम पासवर्ड तो जनरेट कर ही सकते हो, काफ़ी अच्छी इसकी यूआई है। यहाँ पर आपको हिस्ट्री भी मिल जाती है कि आपने पहले कौन सा पासवर्ड जनरेट किया था। कभी कभार ऐसा होता है हम लोग पासवर्ड जनरेट कर लेते हैं लेकिन उसको सेव करना भूल जाते हैं, तो यहाँ पे जनरेट हिस्ट्री में आपको आपके पुराने पासवर्ड जो आपने जनरेट करे थे वो भी मिल जाएंगे। और साथ ही में यहाँ पे मेमोरेबल पासवर्ड भी है। बेसिकली यहाँ पे पास फ्रेज का ऑप्शन मिल जाता है। मुझे ये वाला ऑप्शन काफ़ी अच्छा लगता है। अगर कुछ ऐसे डिवाइसेस रहते हैं जहाँ पे password manager नहीं रहता है तो ये ईजी टू टाइप हो जाता है। फिर आता है पिन कोड। अगर आपको पिन कोड सेट करना है अपने किसी भी डिवाइस के लिए चार पाँच, U P I I D के लिए सेट करना है सिक्स, तो यहाँ पर आपको पिन कोड भी मिल जाता है। तो password generator is one of the best out there of 1Password. Mobile apps की बात करूँ तो मोबाइल ऐप्स इनके अच्छे हैं, बायोमेट्रिक के ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं, फिंगरप्रिंट फेस आईडी से अनलॉक भी हो जाता है। और मोबाइल ऐप्स इनफैक्ट यहाँ पर ईजी है यूज़ करने के लिए compare to their desktop apps. Autofill की बात करूँ तो ये ऑटोमेटिकली फिल नहीं करेगा। यहाँ पर आपको एक साइड में आइकन दिखेगा, आप लोग इसके थ्रू यहाँ पर आपको सजेशंस आ जाएंगे एक्सटेंशन डालने के बाद में, या फिर आपको एक शॉर्टकट का यूज़ करना पड़ेगा, उसके बाद ये ऑटोफिल हो जाएगा। ऑटोफिल और ऑटो लॉगिन 1Password यहाँ पे सपोर्ट नहीं करता है, बट पर्सनली मुझे यहाँ पर इतनी कोई प्रॉब्लम नहीं है, दो क्लिक तो मैं कर ही सकता हूँ। स्टोरेज की बात करूँ तो आपको एक जीबी के यहाँ पे एनक्रिप्टेड स्टोरेज मिलती है। यहाँ पर आप लोग फाइल्स, वीडियोस जो भी अपनी एक जीबी के एनक्रिप्टेड स्टोरेज में रखना है रख सकते हो। अगर आपको और स्टोरेज चाहिए एनक्रिप्टेड वाली तो आप लोग मेरा फ्री क्लाउड स्टोरेज वाला वीडियो देख सकते हो। इंपोर्ट की बात करूँ तो इंपोर्ट करना यहाँ पर इजी है। एक्सपोर्ट की बात करूँ तो एक्सपोर्ट करने के लिए आप लोग सिर्फ इनका जो डेस्कटॉप एप्लीकेशन है उसके थ्रू ही एक्सपोर्ट कर सकते हो। Chrome extension, web app, mobile app से एक्सपोर्ट के यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं दिए गए हैं। दूसरे password manager में काफ़ी ईजिली इंपोर्ट हो जाते हैं 1Password से एक्सपोर्ट किए गए पासवर्ड, क्योंकि 1Password is one of the most popular password managers out there. आपको ऑलमोस्ट सभी password manager में इसके ऑप्शंस मिल जाएंगे। सो, इससे पहले मैं वीडियो कंटिन्यू करूं, एक इंपॉर्टेंट डिस्क्लेमर है, वो ये है कि ये वीडियो 1Password ने स्पॉन्सर नहीं किया है, लेकिन अगर आप लोग मेरे लिंक से नीचे परचेस करोगे तो मुझे यहाँ पे थोड़ी कमीशन मिलेगी बिना कुछ आपके एक्स्ट्रा कॉस्ट को पे किए हुए। इनफैक्ट यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट ही मिलेगा और इससे मुझे हेल्प मिलती है कि मैं इस तरह के डेडिकेटेड अनबायस्ड रिव्यू वीडियोज़ आप लोगों के लिए ला पाऊँ। Thank you. Support की बात करूँ तो यहाँ पर आपको लाइव चैट सपोर्ट नहीं मिलता है, लेकिन इनका नॉलेज बेस अच्छा है, फोरम सपोर्ट अच्छा है और ईमेल सपोर्ट भी अच्छा है। ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर आपको ईमेल्स आ जाते हैं। टाइप्स ऑफ डेटा स्टोर की बात करूँ तो यहाँ पर आपको बहुत सारे टाइप्स देखने को मिलते हैं। Login, secure, secure note, credit card, password, documents, driving licence और भी यहाँ पे बहुत सारे हैं, लेकिन जो आपको मेन जिसकी रिक्वायरमेंट रहेगी वो सब यहाँ पे कवर्ड है। इनफैक्ट बहुत सारी और भी चीज़ें जैसे डेटाबेस वगैरह जिसकी ज़्यादातर लोगों को रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी। यहाँ पर आपको कस्टम फील्ड्स भी मिलती है। बहुत कम पासवर्ड मैनेजर्स यहाँ पे कस्टम फील्ड का सपोर्ट करते हैं, मतलब लॉगिन के साथ में आपको कुछ और भी चीज़ें डालनी है उस वेबसाइट से रिलेटेड, मान लो बैकअप कोड डालना है या फिर कुछ और डालना है तो वो भी आप लोग कस्टम फील्ड्स के थ्रू डाल सकते हो। फीचर्स की बात करूँ तो यहाँ पर आपको क्लिपबोर्ड को क्लियर करने की फंक्शनैलिटी मिलती है, मतलब आपने पासवर्ड को कॉपी कर लिया, उसके बाद जो क्लिपबोर्ड है वो ऑटोमेटिकली क्लियर हो जाएगा पाँच मिनट बाद, दस मिनट बाद, जो भी आपने टाइम सेट किया है। फिर यहाँ पे सेपरेट वॉल्ट्स को क्रिएट किया जा सकता है। वॉल्ट्स मतलब फोल्डर्स, जैसे कि गेमिंग के लिए अलग हो गया, वर्क के लिए अलग हो गया, स्ट्रीमिंग के लिए अलग हो गया। कभी कभार हमें हॉटस्टार, नेटफ्लिक्स से पासवर्ड्स वगैरह शेयर करने पड़ते हैं, तो उसका आपने एक सेपरेट फोल्डर और वॉल्ट बना दिया एंड देन उसको हम लोग यहाँ पे इजीली शेयर कर सकते हैं अपने फैमिली मेम्बर के साथ में, अगर आपका फैमिली वाला प्लान है तो। इंडिविजुअल लॉगिन्स को यहाँ पे शेयर नहीं किया जा सकता है। उसके बाद आपको पासवर्ड चेंज हिस्ट्री भी मिलती है। कभी कभार हम लोग अपने ओल्ड पासवर्ड को रिप्लेस कर देते हैं या फिर हमारा जो ओल्ड पासवर्ड रहता है वो हमें अकाउंट रिकवर करने के लिए उसकी रिक्वायरमेंट रहती है, तो पासवर्ड हिस्ट्री का फीचर यहाँ पे काफ़ी अच्छा लगा है मुझे। और ट्रैश सपोर्ट भी है 365 डेज़ का, अगर कोई बाई चांस डिलीट हो जाता है तो उसको 365 डेज़ में रिकवर किया जा सकता है। ट्रैवल मोड है, अगर आप लोग कहीं बाहर जा रहे हो तो फिर आपके जो मोबाइल के जो पासवर्ड्स है उसको हाइड किया जा सकता है। ट्रैवल मोड अगर आप लोग एक्टिवेट कर देते हो तो। मुझे पर्सनली इसका ज़्यादा यूज़ नहीं करता हूँ मैं, क्योंकि मैं इतना आउटसाइड ट्रैवल नहीं करता हूँ, लेकिन अगर आप लोग चाइना जैसी कंट्री में जा रहे हो तो फिर शायद से ये यूज़फुल हो सकता है। प्राइसिंग की बात करूँ तो इसका कोई भी फ्री प्लान नहीं है, लेकिन अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन के लिंक से जाके साइन अप करोगे तो आपको तीन महीने का फ्री ट्रायल मिल जाएगा। आप लोग तीन महीने में इनका जो फैमिली वाला अकाउंट है उसको यूज़ कर सकते हो। उसके बाद जो इसकी प्राइसिंग रहेगी वो रहेगी थर्टी सिक्स डॉलर एक साल के लिए पर्सनल अकाउंट के लिए, और फैमिली वाले के लिए डॉलर फाइव पर मंथ की यहाँ पे प्राइसिंग रहेगी। तो दोनों ही प्लान्स यहाँ पर अच्छे हैं, दोनों ही आपको वैल्यू यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं। अगर आपको फैमिली वालों के लिए चाहिए, अगर आपकी फैमिली में दो से ज़्यादा मेंबर है तो फैमिली वाला अकाउंट ले लो, या फिर फ्रेंड्स के साथ में कोलैबोरेट करके लेना है तो फैमिली वाला अकाउंट ले सकते हो, और सिर्फ अपने पर्सनल यूज़ के लिए चाहिए तो डॉलर थर्टी सिक्स वाला भी अच्छा है। अब अगर यहाँ पर मैं इसके कुछ प्रोज की बात करूँ तो इनकी सिक्योरिटी अच्छी है, सिक्योरिटी ऑडिट्स होते रहते हैं, टीम इनकी काफ़ी अच्छी है, ट्रॉय हंट ने रिसेंटली इसे ज्वाइन किया था। पासवर्ड चेंज हिस्ट्री इसकी अच्छी है, वॉच टावर का सपोर्ट है, रिपोर्ट्स यहाँ पे अच्छी मिल जाती है, हिस्ट्री इसकी क्लीन रही है, अभी तक यहाँ पे आपको कुछ ज़्यादा हैक्स या फिर आउटेजेस देखने को नहीं मिले हैं। पासवर्ड जनरेटर अच्छा है, कस्टम फील्ड का सपोर्ट है, टू फैक्टर कोड्स यहाँ पर आप लोग डाल सकते हो। इनफैक्ट जिस जिस वेबसाइट में आपको टू फैक्टर का ऑथेंटिकेशन जहाँ पे डाल सकते हो उसकी भी लिस्ट आपको मिल जाती है। फाइल्स को अपलोड कर सकते हो, कस्टमर केयर काफ़ी अच्छा है। और 1Password एक ऐसा password manager है जो कि अपने कोर प्रोडक्ट पे ज़्यादा फोकस करता है। मतलब बहुत सारे ऐसे password manager है जो कि वीपीएन पे शिफ्ट हो रहे हैं या फिर कुछ एडिशनल फंक्शनैलिटी ला रहे हैं, लेकिन 1Password को मैंने देखा ये अपने कोर जो इनका प्रोडक्ट है जो कि password manager है उसी में ये लोग और फंक्शनैलिटी ऐड करते रहते हैं। जब भी कोई नई चीज़ आती है, जैसे कि अभी मैकबुक आई थी एम वन वाली, उसका सबसे पहले जिसने सपोर्ट दिया था जिस password manager ने, वो था 1Password। अब अगर यहाँ पर मैं इसके कुछ कॉन्स की बात करूँ तो आपको कोई भी फ्री वर्जन नहीं मिलता है, लेकिन अगर आप लोग मेरे लिंक से जाके लोगे तो आपको तीन महीने का फ्री ट्रायल मिल जाएगा। उसके बाद इसका इंटरफेस अच्छा है, लेकिन कभी-कभार थोड़ा बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है इसको यूज़ करना। इमरजेंसी एक्सेस नहीं है यहाँ पर, रिकवरी ऑप्शंस बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप लोग अपना पासवर्ड भूल गए तो भूल जाओ अपने 1Password के अकाउंट को। ऑटोफिल ऑटोमेटिकली नहीं करता है, आपको क्लिक करना पड़ता है। और जो इसका एक और कॉन नहीं बोलूँगा इसको, बट ठीक है, आपको ये पता होना चाहिए, वो ये है कि एसल ने इसको रिसेंटली फंडिंग दी थी 2019 में 200 मिलियन डॉलर्स की। तो एसल एक ऐसी कंपनी है जिसको जब भी किसी दूसरी कंपनी को ये लोग फंडिंग देते हैं तो वो यूजुअली या तो सेल हो जाती है या फिर स्टॉक मार्केट में लिस्ट हो जाती है। So far it looks good. 1Password में यहाँ पे मुझे कुछ भी मेजर चेंजेस नहीं दिख रहे हैं। It looks good, अच्छा है, इनके पास फंडिंग है तो एटलीस्ट ये लोग सर्वाइव तो कर ही सकते हैं, पैसों की कमी नहीं है। अभी फ़िलहाल यहाँ पे कुछ नहीं, मुझे ऐसी गड़बड़ नहीं दिख रही है। It looks good for 2021। पाँच साल बाद क्या होगा वो कहना मुश्किल है। सो, अगर आप लोग 2021 में एक पेड password manager ढूंढ रहे हो तो मेरे हिसाब से 1Password का कॉम्बिनेशन सबसे अच्छा है, security wise, privacy wise, sharing wise, feature wise. So एक प्रॉपर बैलेंस कॉम्बिनेशन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। मैं पर्सनली यहाँ पे 1Password का यूज़ पिछले तीन महीने से कर रहा हूँ and I will highly recommend it to you guys also. So that's all for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, नीचे आपको मेरे लिंक्स मिल जाएंगे, वहाँ से जाके आप लोग परचेज कर सकते हैं। और अगर आपको और password manager रिलेटेड वीडियोस देखने हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियोस मैं लाता रहूँगा, फ्री वाले भी ले आऊँगा। So that's all and I will see you guys in the next one. Good bye.